स्टार्ट दो से। ओए बॉय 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 ऑफ़ करिला।
तो आप लोग देख सकते हो कि ये जो स्कूटी है, TVs ntorq की स्कूटी है, इसका जो गियर का जो गियर बॉक्स का जो pinion है, इस pinion में प्रॉब्लम आ गया है। फिर भी हम लोग ये साइड चेक कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर कभी-कभी क्या होता है, सेल्फ का जो यहाँ पर pinion वगैरह है, कुछ की कुक फंस सकता है, लेकिन इसको घुमाने से क्या होता है, इसको घुमाने से आवाज़ आ रहा है गियर बॉक्स में।
हैं? ओ
तो इसको घुमाने से क्या होगा, आवाज़ आ रहा है गियर बॉक्स में। तो क्या करना है, इसको ओपन करना पड़ेगा। ये जो गियर बॉक्स है, गियर बॉक्स का साइड कवर ओपन करने पड़ेगा। तो यहाँ पर देख लीजिए जो शॉकर है, हम लोग खोलने का थोड़ा आराम से खोलना है, इसलिए ये शॉकर को खोल दिया है और पूरा डाउन कर दिया है। तो इसका ये जो क्लास जो क्लास शू होता है, इसमें घुमाने से ऐसा लग रहा है कि इधर में आवाज़ अंदर से आवाज़ आ रहा है। तो इसको क्या करना है, ओपन करना है। तो सबसे पहले देखिए इसको ओपन कर दिया है हमने, और यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि जो गियर बॉक्स का अंदर में क्या हो गया, एक pinion था जो जो एक्सेलेटर पकड़ने का बाद में ये जो है, ये एक्सेलेटर पकड़ने का बाद में ये घूमता है। क्या हो गया, ये जो अंदर में गांठ है देखिए, ये इसलिए खाई दिया है, इसे प्ले हो गया है, देखिए ऐसे ही रहता है। और इसका गांठ कैसे खाया है हम दिखाएंगे खोल के। इसका थोड़ा कम लग रहा है, लेकिन ये जो शाफ्ट का है देखिए, ये शाफ्ट में थोड़ा सा भी गांठ जो है पूरा खाई दिया है ये गांठ। तो ये क्या करना है, इसको चेंज करना है। इससे आवाज़ आ रहा है तो क्या करना है आप लोगों को, इसे गियर बॉक्स में गारंटी का साथ कह सकते हो कि एक्सेलेटर पकड़ने का बाद में इसे आवाज़ आ रहा है, तो इसे गियर बॉक्स में प्रॉब्लम हो सकता है। तो यहाँ पर देख लीजिए ये जो पार्ट्स है बाकी सब ठीक ही लग रहा है, और बाकी ये सब जो पार्ट्स है शोरूम में अवेलेबल मिलेगा, लेकिन आउट में इतना सब दुकान में नहीं मिलता है। तो ये जो प्रॉब्लम है, एक्सेलेटर पकड़ने का बाद में ऐसे आवाज़ आ रहा है। मैंने पहले स्टार्ट में दिखा दिया है तो कैसे आवाज़ आ रहा है।
अभी क्या करना है, ये दोनों को चेंज करने का बाद में आप इसे प्रॉब्लम को सॉल्व हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए क्योंकि ये एक्सीलेटर पकड़ने का बाद में गाड़ी ज़्यादा ज़बरदस्त तान किया है, इसलिए ये इसका जो गार्ड है ख़राब हो गया है। और ये pinion का भी थोड़ा थोड़ा है, लेकिन इसको भी चेंज करना पड़ेगा। ये दोनों ख़राब हो गया है। इस वजह से क्या होता है, स्टार्ट गाड़ी होता है, उसका बाद में एक्सेलेटर पकड़ने का बाद में क्या होता है, गाड़ी आगे नहीं जाता है, ये स्लिप हो जाता है। ये सही लग रहा है, तो इसे ही करना है आप लोगों को।